omshanti. 24 मार्च, होली की शुभकामनाएँ आप सबको। होली का वरदान भी आज होली शब्द से रिलेटेड ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आज हमारा सेशन भी हुआ है, जो कि आप लाइव सेशंस में इसी चैनल पर आप देख सकते हैं। क्लिक करें लाइव सेशंस इस चैनल में, कंटेंट में, और फिर उसमें जाकर के कोई भी सेशन आप सुन सकते हैं। लेकिन आज का वरदान भी होली के ऊपर है, तो हम परमात्मा के महावाक्यों से सुनेंगे। होली शब्द के अर्थ को जीवन में लाकर पुरुषार्थ की सीढ़ी को तेज करने वाले तीव्र पुरुषार्थी भव। तीव्र पुरुषार्थ का मतलब ही क्या है कि हमारा परमात्मा से लगन ज़्यादा बढ़े और दुनिया से लगन छूटता जाए, या दुनिया की बातों में हम ज़्यादा रमण ना करें, परमात्मा की बातों में रमण करें। अपने संस्कारों को बदलते जाएं। दुनिया के संस्कार जो भी हैं, जैसे भी हैं, गंदे हैं, अच्छे हैं, बुरे हैं, काले हैं, उनको वैसे ही छोड़ दें, अपने आप को चेंज करें। होली, हो ली, वो बात होली, अर्थात जो बात हो गई, बीत गई, उसको बिल्कुल ख़त्म कर दो या उसको ख़त्म कर देना। ये बहुत शक्तिशाली पावर है। इससे क्या होता है, हमारे अंदर क्रिएटिविटी आती है। इससे क्या होता है, हम सॉल्यूशंस को निकालते हैं। इससे क्या होता है, हम टाइम वेस्ट कम करते हैं। इससे क्या होता है कि हमारे मन के अंदर शांति रहती है। इससे क्या होता है, हम औरों के बारे में बुरा नहीं सोचते हैं। इससे क्या होता है, हमारा मन पवित्र रहता है। इससे क्या होता है कि हम प्रेजेंट में रह पाते हैं। इससे क्या होता है, हम खुश रह पाते हैं, सुखी रह पाते हैं। कितने हो गए? दस। और सोचिए क्या क्या होगा फ़ायदा। बीती को बीती कर आगे बढ़ना, यही है होली मनाना। एक्चुअल मीनिंग ऑफ होली। जो बात होली होली छोड़ो ना, पिछले साल उसने ऐसे किया, कल उसने ऐसे बोला, आज उसने मेरे साथ ऐसे किया, होली। बीती हुई बात ऐसे महसूस हो जैसे बहुत पुरानी कोई जन्म की बात है, पुराने जन्म की बात है। सोच लो, हम तो बोलते हैं भैया दस साल पुरानी बात मुझे याद रहती है, मैं भूल नहीं सकता। परमात्मा तो कह रहे हैं वो ऐसे सोचोगे दस साल पुरानी बात नहीं, पिछले जन्म की बात है, भूल गए, याद ही नहीं है। पिछले जन्म की बात किसको याद रहती है? हाँ, तो ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में रहना है। जब ऐसी स्थिति हो जाती है तब पुरुषार्थ की स्पीड तेज़ हो जाती है। इस पुरुषार्थ के हमारा परमात्मा से जितना प्यार होगा, अंत समय में शरीर छोड़ते समय परमात्मा याद आएगा, चीज़ें याद नहीं आएंगी। क्योंकि हम आत्माएं जहां हमारी बुद्धि दौड़ती है वहीं हम आत्माएं पहुंच जाती हैं thoughts के थ्रू। तो अगर अंतमति सो गति, अंत में अगर परमात्मा याद आए, परमधाम याद आए, जिसकी प्रैक्टिस ज़्यादा करी तो वहाँ जाएंगे। अगर ये दुनिया वाली चीज़ें याद आई तो शरीर छोड़ना मुश्किल होगा। बहुत गहरी इंपॉर्टेंट बात है, सीरियस बात है। जब ऐसी स्थिति हो जाती है तो पुरुषार्थ की स्पीड तेज़ हो जाती है। तो अपनी या दूसरों की बीती हुई बातों को कभी चिंतन में नहीं लाना। काश मैं से मैंने ऐसा नहीं किया था, मैं कैसा व्यक्ति था, मैं कितना गंदा था, मैं कितना अच्छा था, मेरे से ऐसी बात कैसे होगी, मैंने ये करना नहीं चाहिए था उसके साथ में, मैंने क्यों बोल दिया, काश मैंने ऐसे ना, अपने को भी नहीं कोसना, अपनी भी बुराई नहीं करना और दूसरों की बीती हुई बातों को कभी चिंतन में नहीं लाना। उसने ऐसे क्यों बोला, काश उसने ऐसे नहीं बोला था, काश उसने टट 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 डॉट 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 नहीं किया होता, काश उसने डॉट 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 नहीं बोला होता, काश उसने डॉट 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 नहीं सोचा होता। जो भी आप बनना चाहते हैं उसमें ये सारी चीज़ें नहीं करने से हमारा मन शांत रहता है और हम परमात्मा से योग में मतलब meditation में रह पाते हैं, चलते फिरते।
चित्त पर नहीं रखना मतलब कि सबकॉन्शियस, चित्त को कहते हैं सबकॉन्शियस माइंड, क्योंकि कोई चीज़ आप बार बार रिपीट करते हो किसी के बारे में या अपने बारे में, ऐसा हूँ मैं, ऐसा हूँ, ऐसा है वैसा है, तो वो चित्त में चली जाती बात, और जो चित्त में चली जाती है उसको निकालना मुश्किल होता है। तो परमात्मा कहते हैं इसको समझो कि हम प्रैक्टिस कैसे करते हैं। जैसे कोई आप पढ़ाई की बात को अगर आप चित्त में डालना चाहते हो सबकॉन्शियस में, तो उसको रिपीट करते रहो, रिपीट करते रहो, रिपीट करते रहो, फॉर्मूला याद हो जाएगा, मतलब आपके सबकॉन्शियस में वो फॉर्मूला बैठ गया है। उसी तरीके से हम आत्माएँ अगर किसी के बारे में सोचती हैं या अपने बारे में सोचती हैं, अच्छा या बुरा, अच्छा सोचते हैं ठीक है, लगन ना हो जाए, लगाव ना हो जाए उस व्यक्ति से, वो भी अच्छा नहीं है। किसी के बारे में बुरा सोचना उससे भी लगाव हो जाता है, मैं किसी के बारे में सोचना, बुरा सोचने से भी लगाव है ना, तो वो भी नहीं रखना परमात्मा कहते हैं। और वर्णन तो कभी नहीं करना, ये ऐसा है वैसा, घंटे घंटे बात करना किसी के बारे में नहीं, तब ही तीव्र पुरुषार्थी बन सकेंगे, तब परमात्मा की याद रहेगी। वो व्यक्ति चला गया, बीती बात चलेगी, उसने जो करना था कर लिया, हमारा कुछ भी नहीं है, ना धन हमारा है ना तन हमारा है, सब कुछ तेरा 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 तेरा, मेरा क्या लगे। तो फिर कौन बुरा कौन अच्छा है? अगर सब कुछ परमात्मा का है तो मेरे को जो घाटा तो नहीं हुआ ना, घाटा किसको हुआ है? किसी को नहीं हुआ, परमात्मा को भी घाटा होता नहीं है। और जब हमारा कुछ है भी नहीं, हम ट्रस्टी हैं, तो हमें भी कुछ घाटा नहीं होता है। इस वृत्ति में रहना बहुत ज़रूरी है। इस वृत्ति में रह पाएंगे तो बहुत सुकून में रहेंगे, बहुत शांति में रहेंगे। omshanti.